दोस्तों, आप लोगों ने शाहरुख खान को अपनी टीचर से प्यार करते हुए तो मैं हूँ ना में ज़रूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपको किसी दिन एक राह चलते ऑटोमेटिक इंटेलिजेंस का ज़माना है, कोई रोबोट मिल जाए और आपको रोबो से प्यार हो जाए, और रोबो भी कोई ऐसा वैसा रोबो नहीं, मतलब कि बिल्कुल लड़की जैसी दिखने वाली रोबो से अगर प्यार हो जाए तो क्या करोगे? वेल, यही चीज़ का जवाब ढूंढने के लिए shahid kapoor एक मूवी के अंदर घूमते हुए नजर आ रहे हैं जिसका नाम है Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. वेल, ये मूवी का पूरा कॉन्सेप्ट ये है कि शाहिद को हो जाता है kriti sanon से प्यार, लेकिन kriti sanon तो निकलती है रोबो। वेल, इस मूवी के अंदर कुछ ऐसे सीन्स ज़रूर है जिसे देखकर मुझे ऐसा लगा कि यार रोबो के साथ ये सब कैसे पॉसिबल है, रोबो किस कर रहा है, सब कुछ यानी पूरा पूरा होता जा रहा है, शादी तक हो जाती है तो शाहिद को पता नहीं चलता है। वेल, अब इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है, कुछ ज़्यादा ही इनकी साइंटिफिक टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है, खैर ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन पता है वैलेंटाइंस के आसपास पिछले साल भी तू झूठी मैं मक्कार मूवी आई थी, बहुत हल्की फुल्की कॉमेडी फैमिली मूवी, मस्त मूवी, और इस साल 9 फरवरी को वापस से आ रही है ये वाली मूवी Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. वेल, शाहिद और कृति की पेयरिंग इसके अंदर पता नहीं क्यों पर बहुत अच्छी लग रही है। म्यूजिक जो पीछे बैकग्राउंड में इसके ट्रेलर में बज रहा है बड़ा ही सूदिंग लग रहा है, विजुअल्स काफी ज्यादा अच्छे हैं, धर्मेंद्र पाजी इस मूवी के अंदर है और वही टिपिकल फैमिली वाइब्स आ रही है। वेल, लव रंजन की मूवी में जो फैमिली वाइब्स आ रही थी, बहुत कुछ वैसी फैमिली वाइब्स यहाँ पर दिनेश विजन की मूवी के अंदर भी आ रही है। तो कुल मिलाकर एक फ्रेश कॉन्सेप्ट पर यह मूवी बनी है जिसमें कॉमेडी और ह्यूमर का तड़का लगाकर एक नई और अनोखी लव स्टोरी हमारे सामने परोसी गई है। तो वेल, अब ये तो वक्त बताएगा कि मूवी कितनी अच्छी है, लेकिन ट्रेलर देखकर जो फर्स्ट टाइम मैंने जब इस ट्रेलर को देखा तो मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था कि kriti sanon रोबो निकलेगी। मजा आ गया। डिम्पल कपाड़िया भी इसके अंदर है और डिम्पल कपाड़िया पिछले साल तो शाहरुख खान के लिए लकी चार्म रही थी, पठान को सुपर डुपर हिट कराया, उसके बाद रणवीर सिंह के लिए लकी चार्म रही तो झूठी मैं मक्कार को हिट कराया, तो क्या अब वो shahid kapoor के लिए भी लकी चार्म बन के आई है? वेल, ये तो 9 फरवरी को पता चल जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये मूवी जितने बजट में बनी है उतना बड़े आराम से रिकवर कर लेगी और ये shahid kapoor के लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ होने वाली है क्योंकि इस साल वो एक अच्छी खासी हिट दे सकते हैं। और kriti sanon जिनकी बड़ी-बड़ी मूवी जैसे आदि पुरुष से लेकर लगभग उनकी हर मूवी और पिछली मूवी उनकी जो गणपत आई थी, बाप रे बाप क्यों आई थी, ऐसी मूवी फ्लॉप हो गई तो उनको भी एक हिट की तलाश है और शायद ही उनके करियर को एक नया बूस्ट देगी। तो वेल, मैं तो इसके ट्रेलर को देखकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड फील कर रहा हूँ इस मूवी को थिएटर में देखने के लिए। आपने इसका ट्रेलर देखा या नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि बॉलीवुड को ऐसे फ्रेश और ऐसे हल्के फुल्के टॉपिक की बहुत ज़रूरत है। जब हम थिएटर में जाएं तो थोड़े हल्के रिलैक्स और खुश होकर बाहर निकलें। तो वेल, मैं तो ऐसी मूवीज़ बहुत पसंद करता हूं, आपको ऐसी मूवीज़ पसंद है या नहीं कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। मिलता हूं आपसे इस मूवी के रिव्यू में और बहुत जल्दी फाइटर रिलीज होने वाली है उसका रिव्यू भी लेकर आऊंगा। Hasta la vista।